हेलो स्टुडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे भारत के भुवाकृतिक प्रधेश इसको हम आज कंतिनीव करते हैं पिशली बार हमने भारत के जो भुवाकृतिक प्रधेश है जिनको भुवाकृतिक ज्यान की दूश्टी से चार भागो में बाटा गया है उनमें से हमने पहले भाग के बारे में चर्चा करी थी जो था उत्री परवतिय प्रदेश उत्री परवतिय प्रदेश को भी मुखे रूप से तीन भागों में बाटा गया है जिसमें हिमालय पर्वतिय प्रदेश, ट्रांस हिमालय पर्वतिय प्रदेश, पूर्वांचल हिमालय की पहाड़िया हम इसको कह सकते हैं वो तीनों तीन भागे इसके जिसमें हम हिमालय पर्वतिय प्रदेश को पढ़ चुके हैं आज हम देखेंगे ट्रांस हिमालय परवती प्रदेश चलिए आगे बढ़ते हैं कि पिश्ली क्लास में हमने उत्री परवती प्रदेश में हिमालय परवती प्रदेश को देख लिया था परन्तों कुछ मैंद फून तथ्य ऐसे ते जो रहा गया थे जिने आज हम डिस्कस कर लेते हैं आप लोग को कभी भी एक्जाम में ऐसा कुछन पूछा जा सकता है कि लित्र में और साथ ही जो अरावली प्रवत का कुछ भागें वहां पर इसमे भ्रण्ष जो है प्रदश जो निर्मित हो गई यह जरारे निर्मित हो गई उनके यह नाम है उनको यानि कि लगु इमाले और महान इमाले के पीच में जो भ्रंश निर्मित हुआ ही है दराह निर्मित हुई है उसको हम मुख्य मध्य कटान कहते हैं और इसकी लंबाई जो है 200 किलोमिटर के असपास है अब इसमें इसको हम कह सकते हैं यह भूगर्विक दरार है बहुत ही से यह निर्मान हुआ है व्रहद सीमान्त कटान या महस्त रहा सीमान डराण ग्रेट बाउंडरी सौट यह अरावली परवतमाला का पूरी भाग में पूर्वी सीमान्त प्रदेश जो है वह जहां पर विन्न परवतमाला से मलता है इन दोनों के बीच में एक विष्रत तीसरा है मुक्य सीमान्त दराल यह जो है लगू हिमाले श्रेणी और शिवालिक श्रेणी के मध्यत एक बुर गर्विक दराल है तो आप इन दोनों का आप इन तीनों जो दराएं इनका अच्छे से ध्यान रखे आप एक सिंबल बना के इसको याद कर सकते हैं जिसे कि महान हिमालर लगू हमाले के बीच में यानि कि में सेंटर ठरस्ट है और लगूर शिवाली के बीच में है में बाउंडरी फॉल्ट और आपको यतियाद रहेगा ही कि व्रह सिमान धरार जो है अरावली के सिमान भाग और मिंद्यन परवतमाला के बीच में तो चलिए आगे पढ़ते हैं आज हम दूसरा भाग ट्रा कीए फाल जो हिस्सा था व्रहालेस दक्षिंद में लुख सिमाले और दक्षिंतल नधर शर्णी वह है यह उर्पान क्रमशाद समाना धर मिंद्यन फ्रिक नभाक है यानि दुख कश्मी दोर्ट लजो शेत्र है लह शेत्र है उपरी जो भागे जिसको हम पियो के कहते हैं यह वाला इससा यह जो भागे इसको हम कहते हैं ट्रांस हिमाले ट्रांस हिमाले में मूल रूप से कराकुरम श्रेणी लद्धाक श्रेणी और इसके साथ में एको श्रेणी है केलाज श्रेणी हम किसको कहते हैं जाजकर श्रेनी यह सब किसका भाग है ट्रांस हिमाले का भाग है ट्रांस हिमाले जो है इसमें यह जो है एश्या की रीड के नाम से जाना जाता है इसमें जो कराकरम श्रेनी है वो सबसे इंपोर्टेंट है और इसी को हम कहते हैं उच्छे एश्या की रीड और यह जो गाठे और नि इसकोते हैं पामीर पठाव उससे निकलीए इसमें इसकें The जो कि ट्रांस हिमाले का भाग गए कभी कभार आपसे एक्जाम में competitive exam में इनका क्रम पूछ लिया जाता है कि ट्रांस हिमाले की जो प्रमुक श्रेणी है इनका उत्तर से दक्षिन में क्रम श्रम इनको क्रम में जमाई गए तो आपको यह याद रखना है इसमें एक important fact और है कि सिंदू नदी जो है यहां की प्रमुक नदी है और यह जासकर और लद्दाख श्रेणी यह जासकर और लद्दाख श्रेणी के बीच में जासकर लद्दाख श्रेणी के बीच में यह प्रवाइद होती है और यहां से यह काटते हुए यहां से प्रवाइद होते हुए यहा और कहां पर बना रही है? बुंजी नामक इस्तान पर. तो ये भी आप ध्यान रखेगा. और इस गौठ प की गहरा रही है, वह कितनी है? बावन सो मिटर. अगली पहाडियां वहा है, तीसरा वाभ पुर्वान्चल की पहाडियां. पूर्वांचल की पाड़ियां जो है पूर्व अंचल यानि कि भारत का जो उत्री परवतिय प्रदेश है भारत का जो उत्री पूर्वी जो राज्य इस्तित हैं जिनको हम सेवन सिस्टर स्टेट्स भी कहते हैं यह वहां इस्तित है जिनमें अरुणाचल प्रदेश है नागा पाडिया है उनको हम इस तरह से पर सकते हैं कि यह बीच में एक विश्वत शंकला का निर्मान करती है दिन पाडियों में अगर अउनाचर प्रदेश में सिर्व पाडियों की बात की जाय को अकार धफ्ला अभोर मिश्मी ये पाडिया प्रहुख है जैनतिया अप इन तीन पाडियों के जो नाम है उनका विशीश तोर पर धियान रखे क्योंकि इन पाड्यों का जिक्रेग जो भारत में मनसुन पौणे जो होती है या जब हम बांसुन का अध्यन करेंगे, भारत ये मानसुन का, वहाँ पर इनका जिक्रवश्य होगा इसको हम बार में डिटेमिन पढ़ेंगे पर इनका पमायतर एक बार देख लेते हैं कि गारों खासी जो जहनतिया ये तीनों पाडिया हैं ये मेगालय राज्ये में स्थित है और इस राज्य में पाड़ियों के जो आकार है इन पाड़ियों का जो अकार है ये कीप की तरह फैली हुई है और जब भारत में दक्षिन पशिम मानसुन की एक शाखा बंगाल के खाड़े से होते हुए पूर्वी भाग से टकराती है पूत्री पूर्वी जो राज्य है उनम यह इनको पाड़ नहीं कर पाती है और बार बार इन से तक्रारने के वज़े से यहां पर बहुत अधिक वारिश कर देती है अपने पूरी आदिता को गिरा देती है और यही कारण है कि विश्व का जो सरवादिक वर्षा वाला जो शेत्र है मासिन ग्राम वह भी का इस्तित है अगला जो प्रवतिय शेत्र है हमाले परवतिय शेत्र में कुछ महतपुंद डर रहे हैं और इन दर्रों को याद रखना वह जरूरी है जिसमें हम नाम देख लेते हैं बूर्जिल दर्रा, पीर पंजाल दर्रा, बनिहाल दर्रा, काराकॉरं दर्रा, जोजिला, शिप्किला, रोहतां यह important दर्रे हैं इनमें से कुछ को हम देख लेते हैं जोजिला दर्रा यह दर्रा कश्मीर राज्य में जाशकर श्रणी में है और यह किसको जोड़ता है श्रीनगर से लहे जाने आले सड़क मार को यह दोड़ता है या फिससे होकर यह गुजरता है बनिहाल दर्रा भी जम्मू कश्मी राज्य दर्र में है और यह स्री नगर से जम्मू को जोड़ता है और यहां से जो एक मात्र जो राजमार्ग है वो कौन सा है 1A निशन हाईवे 1A शिपकिला दर्रा हिमाचल को देश में है और शिम्ला से तिबब जाने हाले मार्क को शिम्ला से तिबब जाने हाले मार्क से ये दर्दे से निकलते हैं और important जो fact वो है कि 17 जो नदी है 17 नदी भी कौन से दर्दे से निकलती है शिप्किला दर्दे से अगला है बाडालाचा दर्रा ये भी हिमाचल प्रदेश में है और ये मंडी से लहे की सड़क मार्ग को जोड़ता है अगला है रोहतां दर्रा ये भी हिमाचल प्रदेश में है और ये मंडी से लहे मार्ग को जोड़ता है माना और नीती दर्रव में 2 दर्रे जो हैं उत्रा-खंड Razαι में सित है और केलाश मांसरो और जाने वाला रास्ता इसे से अपन्र जाता है कि नाथुला फास और जूआ नाथुला फास जो है सिक्कीम मिा है सिक्कीम राज्य में जो दारजी minority हिए इन से होकर यह निकलता है और तिब्बत जाने का रास्ता ये प्रधान करता है इस इंपॉर्टन इस दर्वे से एक इंपॉर्टन फैक्ट यह है कि नाथुला पास को बहुत वर्शों पहले बंद कर दिया गया था चाइना के साथ डिस्कृत होने की वज़े से परम्तु तो उसके बाद से ही इसको समय पर खोला जाता है और ये या प्राचिन काल में जो सिल्क रूट था जिसको अम्रेशम मार केते हैं वह सिल्क रूट भी नाथुला पास से वकर गुजरता है तो इसकी एक इंपॉर्टन फैक्ट है और ये साम्टिक दिश्टी से भी नाथुला आपको यह आपको यह से जाने का नाथला मुद्वा निशन सकंपर्दाण करता हैं 진 पालघाट दर्रा और सिन्ट को conspiracy आधीय। धिद्चिन भारत के प्रमुःद रहे हैं और महराष्ट के सब्सक्राइब धरुण में तो की है याद में एक और इंपोर्टेंट फेक्ट वो है कि बनिहाल जो दर रहा है उसे एक सुरंग निकाली गई जिसे हम कहते हैं जवार सुरंग वो जम्मू से स्रीनगर को जाने का रास्ता परदान करते हैं तो यह थे इंपोर्टेंट भारत के भुआ कृतिक प्रदेश हमें उत्तरी परवति जो मेदान उसके बारे में देखेंगे इसमें गंगा यह उमना द्रानिमित मेदान को ब्रहमु पुत्त नंदी द्रानिमित मेदान शुत्र को सम्मिलित करेंगे तो चले अबले क्लास के लिए आप त्यार एगे थैंक्यू